हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks. तो अगर आप एक Redmi 6A के यूजर हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास है Redmi 6A device. यहाँ पे देख लो मॉडल नंबर Redmi 6A। और सिस्टम अपडेट में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर कोई भी अपडेट शो नहीं होता है, बट इसमें एक नया अपडेट आ गया है 10.2.6.0 के बाद 10.2.7.0। अब आप बोलोगे कि भाई सबूत कहाँ है, तो सबूत देखो यहाँ है। ये हैं आ, हमारे सब्सक्राइबर हैं और ये फिलहाल Redmi 6A use कर रहे हैं। तो इन्होंने ही मुझे बताया कि मेरे डिवाइस में एक नया अपडेट आया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं 10.2.7.0, तो जिसमें उन्होंने बताया कि अपडेट एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच हुआ है, इसके अलावा और कुछ नहीं हुआ है। और यहाँ पर जो है इसका पूरा का पूरा अबाउट सेक्शन है, Redmi 6A Android security Android version 8.1 security patch 1/1/2019। और करंटली जो अभी मुझे एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच मेरे फोन में दिख रहा है वो है 1/1/2019। तो इनको अपडेट तो मिला है और उसके चेंज लॉग में लिखा हुआ भी है 1/1/2019, बट सिक्योरिटी पैच का अपडेट तो नहीं है। खैर कोई बात नहीं। अगला देख सकते हैं आप 10.2.7.0 है। यहाँ पर आप कोड जो है मिला सकते हैं ओरिजिनल से OCBMIXM, तो बिल्कुल वो सही है। और भाई ने मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब स्क्रीनशॉट्स एडिट किए हुए हैं, I don't think so कि कोई ऐसा करेगा, मेरे साथ भी पता नहीं। खैर जो भी है, तो यहाँ पर ये है, बहुत सारे इन्होंने स्क्रीनशॉट्स मुझे दिए और उन्होंने कहा कि कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है इस अपडेट में, बट अभी तक किसी को मिला नहीं है। खुद मुझे भी मेरे Redmi 6A में नहीं मिला है, ऐसे ही मेरा भी फोन घूम रहा है। तो अगर ये अपडेट सच में सबको मिलेगा, क्योंकि अभी जो है लगता है कि बहुत सीक्रेटली कुछ ही लोगों को मिला है। देख लो आपके डिवाइस में, आपके Redmi 6A में शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर शो हो रहा है तो तुरंत इंस्टॉल कर लेना, वरना वो अगर गया तो फिर दोबारा नहीं आएगा। और लिंक इसकी अभी तक जो है कहीं से भी लीक नहीं हुई है। देखता हूं लिंक जैसे ही मिलती है मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। बेसिकली इस अपडेट में आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है, बस कुछ सिस्टम बग फिक्स होंगे और कुछ नहीं। हालांकि चेंज लॉग में लिखा हुआ है कि सिक्योरिटी पैच का अपडेट मिलेगा, बट वो भी नहीं मिलेगा। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही और मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपके फोन में ये अपडेट आया है तो प्लीज कमेंट करके बताओ, क्योंकि मुझे भी अभी तक ये अपडेट नहीं आया है। लेकिन हाँ, किसी को तो मिला है और ये इंडिया के ही है, तो देख लो आपको मिला है कि नहीं मिला है तो अपडेट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, आप अपडेट कर सकते हैं। ये भी बढ़िया से यूज कर रहे हैं, इनको इस अपडेट में कोई दिक्कत नहीं हुआ है, ना कोई फीचर मिला है ना कोई दिक्कत हुआ है। इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस घंटी को दबाइए ताकि आप देख सके इसी तरह की वीडियो हमारे चैनल पर सबसे पहले।